अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आपके दुआ से हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। फ्रेंड तो आज मैं बनाने जा रही हूँ नाश्ते में भिंडी मसाला। तो भिंडी देखिए ले लिए, भिंडी को अच्छी तरह से धोकर इसको काट लेती हूँ। फ्रेंड भिंडी को अच्छी तरह से धो लिए, धोने के बाद देखिए भिंडी को इस तरह से काट लिए हैं और बीच में जो है से दो तीन कट लगा दिए, देख सकते हैं आप सब। फ्रेंड तो सबसे पहले इसमें डालूँगी पीसा हुआ मसाला। तो इसमें अदरक, लहसुन, जीरा, मरीच और प्याज का पेस्ट है, तो चार चम्मच इसमें डाल देती हूँ। फ्रेंड तो पिसा हुआ मसाला डाल दिए। तो अब इसमें डेली का जो भी मसाला यूज करती हूँ तो वो सारा मसाला डाल देती हूँ। फ्रेंड एक चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ, आधा चम्मच डाल रही हूँ हल्दी पाउडर। फ्रेंड एक चम्मच डालूँगी लाल मिर्च का पाउडर। तो देखिए फ्रेंड भरकर एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल दिए हैं। फ्रेंड तो अब इसमें डालूँगी कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। तो कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर आधा चम्मच डाली हूँ और आधा चम्मच डाल दिए सब्जी मसाला। फ्रेंड और एक चम्मच आमचूर का पाउडर डाल दिए हैं और एक चम्मच डाल रही हूँ चाट मसाला। फ्रेंड तो सारा मसाला डाल दिए हैं। तो अब इसमें सरसों का तेल डालेंगे। तो चार चम्मच इसमें सरसों का तेल डाल देती हूँ। तो फ्रेंड देखिए चार चम्मच सरसों का तेल डाल दिए। तो अब इसमें नमक डाल देती हूँ फ्रेंड। फ्रेंड तो मैं अपने हिसाब से नमक डाली हूँ, आप बनाइएगा तो अपने हिसाब से नमक डालिएगा। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो फ्रेंड देखिए अच्छे से मिक्स कर लिए हैं मसाला में भिंडी को। फ्रेंड कढ़ाई चढ़ा दिए, तेल डाल दिए। तो तेल देखिए गर्म अच्छी तरह से हो चुका है। तो इसमें अब भिंडी डालूँगी। फ्रेंड तो कढ़ाई में भिंडी को डालकर अच्छे से मिक्स कर दिए हैं और इसको थोड़ी थोड़ी देर पर चलाना पड़ता है। तो इसको थोड़ी थोड़ी देर पर चला रही हूँ। माय यूट्यूब फैमिली मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। माय यूट्यूब फैमिली आप लोग वीडियो देखते हैं पर वीडियो को लाइक नहीं करते और चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करते, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड तो मैं थोड़ी थोड़ी देर पर इसको चला रही हूँ ताकि नीचे सटे नहीं। और देखिए फ्रेंड मसाला अच्छे से भुन चुका है। फ्रेंड तो अब मैं इसको धीमी आंच पे पकाऊंगी क्योंकि मसाला अच्छे से भुन चुका है और भिंडी भी अच्छे से भुन चुका है, तो धीमी आंच पे अच्छे से पकेगा।
फ्रेंड तो देखिए भिंडी मसाला बनके तैयार हो चुका है तो अब गैस को बंद कर देती हूँ। फ्रेंड तो भिंडी मसाला एक बार इस तरह से आप बनाकर ज़रूर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा, एक बार ज़रूर बनाकर आप सब देखिएगा। फ्रेंड तो ये भिंडी मसाला आप रोटी में भी खा सकते हैं, पराठा में भी खा सकते हैं, चावल दाल पर भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। फ्रेंड तो आज के ब्लॉग को एंड करती हूँ, अगले ब्लॉग में मिलूँगी। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।